नौकरी के लिए म्यांमार गए एक इंजीनियर समेत तीन दोस्त बंधक बना लिए गए हैं। इंजीनियर के परिजनों से आठ दशमलव एक चार लाख रुपए की फिरौती भी वसूली। रकम ट्रांसफर होने के बाद से इंजीनियर से परिजनों का संपर्क नहीं हो पा रहा है। वाराणसी के नहिया गांव की दलित बस्ती में रमेश राम की लाठी डंडे से वारकर हत्या के मामले में चोलापुर थाने की पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों की पहचान नहिया गांव के गोपीचंद उर्फ किशन और राहुल कुमार के रूप में हुई है। महोबकंठ थाना क्षेत्र के घुटई गांव में दहेज की मांग पूरी न होने पर पति ने पत्नी का दीवार पर सिर पटक कर हत्या कर दी। सूचना पर पहुंचे मायके पक्ष के लोगों ने हंगामा करते हुए ससुरालियों पर हत्या का आरोप लगाया। साढ़े छह साल की बच्ची को भंडारा खिलाने के बहाने पचहत्तर साल का बुजुर्ग अपने साथ ले गया और गंदा वीडियो दिखाकर दुष्कर्म का प्रयास किया। कोतवाली सेक्टर 20 क्षेत्र में रहने वाली बच्ची की मां की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। थाना महुआखेड़ा क्षेत्र के गांव देवी नगला में 8 अप्रैल को एक युवक ने मकान के विवाद में जहर खाकर आत्महत्या कर ली। उसके मकान के बंटवारे को लेकर परिजनों से विवाद चल रहा था। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम करा परिजनों को सौंप दिया है।